तो hello dosto, kaise ho aap log? फिर से एक बार स्वागत है हमारे चैनल Monu Electricals में। अगर इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe जरूर करें, video कैसा लगा लाइक और कमेंट जरूर करें। दोस्तों आज के video में हम बताने वाले हैं bed switch के बारे में। आप लोग bed switch के नाम सुने होंगे। तो ये क्या होता है, कहीं भी एक light लगा रहता है, चाहे दो light लगे रहते हैं, उसको क्या करते हैं, तार इसमें ले आकर कहीं भी इसको लटका देते हैं और यहीं से ऑन और ऑफ कर लेते हैं, यानी बोर्ड नहीं लगाने की ज़रूरत पड़ता है। तो दोस्तों इसी के बारे में आप लोगों को बताएंगे। तो दोस्तों इसका नाम है bed switch और bed switch का कनेक्शन आज करके आप लोगों को दिखाएंगे। तो ये देखिए हमारे पास एक होल्डर है, होल्डर में light तो आ रहे हैं मगर बल्ब नहीं है, तो बल्ब लगा के आप लोगों को दिखा रहे हैं कि डायरेक्ट बल्ब जलेगा। तो ये बल्ब है, देखिए ये डायरेक्ट जलना शुरू हो गया। अब डायरेक्ट इसको ऑन और ऑफ करने के लिए हमें bed switch की ज़रूरत है, क्योंकि हम बोर्ड नहीं लगा रहे हैं। तो इसका तार इसमें ले आकर कनेक्ट कर देंगे, इसका कनेक्शन कर देंगे और कहीं भी इसको लटका देंगे और बंद और चालू आसानी से कर लेंगे। तो दोस्तों इसमें देखिए आप, ये हमारा बल्ब है। तो दोस्तों इसमें देखिए कुछ नहीं है, इसमें दो तार न्यूट्रल फेस आया और हमने डायरेक्ट इसमें लगा दिए हैं और ये डायरेक्ट न्यूट्रल फेस से चल रहा है। तो इसमें कुछ करना नहीं है, आप लोगों को बता रहे हैं कितना आसानी है। एक मिनट में bed switch आप लगा लेंगे घर पे ही, किसी को बुलाने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों सबसे पहले इसका light काट देते हैं, क्योंकि इसको तार काटना है यहाँ पे। तो यहाँ से कनेक्शन हटा दिए हैं। उसके बाद क्या करेंगे, देखिए हमारे पास न्यूट्रल फेस का दो तार आया हुआ है। इस तार को, किसी भी एक तार को हमें बीच से काट देना है, चाहे इस तार को चाहे उस तार को, किसी से इसको बीच से काट देना है। काटने के बाद थोड़ा सा इसको ऐसे कर लेंगे। काटने के बाद एक तार हमने काट लिए हैं। उसके बाद इस तार को थोड़ा-थोड़ा ऐसे छील लेंगे, ऐसे छील कर थोड़ा सा ऐसे घुमा देंगे ताकि तार में मजबूती आ जाए। उसके बाद इस bed switch को ओपन करेंगे, यानी इसका नट खोलेंगे और तब आपको बताएंगे कि bed switch कैसे लगाया जाता है। खोलने के बाद देखिए दोस्तों ये नट, एक नट है, इसको ऐसे खोल लेंगे। खोलने के बाद दूसरा नट नहीं है, इसमें दो नट रहते हैं मगर इसमें एक ही नट है। एक जो है फंसने वाला लॉक दे दिया है। इसको खोलने के बाद दोस्तों आराम से इसको ऐसे निकाल लेंगे। देखिए यह निकल गया है, कवर है। उसके बाद यहाँ पे दो पॉइंटें दिख रहे हैं, तो इस पॉइंट को भी खोल लेंगे।
पॉइंट को भी खोल लिए हमने। उसके बाद क्या करेंगे, ये दो तार निकला हुआ है, इसका एक तार को ऊपर वाले या चाहे नीचे वाला किसी एक पॉइंट में इसको ऐसे जोड़ देंगे। इस तरीके से इसको देखिए जुड़ गया। दूसरा तार को क्या करेंगे, इसी तार को जो काटे हैं, एक तार तो इसमें जुड़ गया, ये दूसरा तार इसके ऊपर वाले पॉइंट में जोड़ देंगे। इस तरीके से दोनों तार जुड़ गया। दोस्तों ये जो हम बीच से तार काटे हैं कटर के, कटर से जो तार काटे हैं उसी तार को दो भाग में किए हैं। एक ही तार को एक ऊपर और एक नीचे जोड़ दिए हैं। जोड़ने के बाद इस तरीक़ा से इसको घुमा लेंगे, इस तरीक़ा से इसको घुमा लेंगे। यहाँ पे स्क्रू लगेगा तो ये पॉइंट खाली रहना चाहिए, नहीं तो इसका स्क्रू फंसेगा और ये सही से फिट नहीं होगा। इस तरीक़ा से तार देख लेंगे, ये आपस में साठ तो नहीं हो रहा, अगर साठ हो रहा है तो हटा देंगे इसको। उसके बाद इसको ऐसे कवर लगा लेंगे। कवर इसलिए लगा लेंगे, ज़रूरी है, नहीं तो हाथ वाथ लग जाएगा, तब चेक करेंगे। कवर लगाने के बाद ही हम चेक करना चाहिए कुछ भी। देखिए इस तरीक़ा से हम bed switch लगा दिए हैं। इस तरीक़ा से bed switch लग गया। उसके बाद अब हम कनेक्शन देंगे और इसका लाइट चालू करके दिखाएंगे। तो दोस्तों कनेक्शन हमने दे दिया है और लाइट यहाँ तक पहुँच गया है, मगर स्विच ऑफ है। अगर स्विच को ऑन करेंगे तभी ये बल्ब जलेगा, नहीं तो नहीं जलेगा। अब देखिए इसको ऑन करते हैं और बल्ब जल गया। तो इसको ऑफ कर देंगे तो बल्ब बंद हो गया, ऑन कर देंगे बल्ब जल जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों bed switch के कनेक्शन होता है। किसी के तार के बीच में अगर स्विच लगाना है तो इस तरीके से लगता है। और देखिए कितना आसान है इसको लगाना। तो चलिए दोस्तों, video कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर हमारे चैनल subscribe नहीं है तो चैनल को subscribe कर लें। अगर कुछ पूछना है तो हमारे Instagram को फॉलो करके Instagram पर डायरेक्ट मैसेज करें, हम आपके जवाब उत्तर ज़रूर देंगे।